दोस्तों, बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा के तीसरे चरण के संबंध में बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा एक महत्वपूर्ण सूचना, इंपॉर्टेंट नोटिस जारी किया गया है सात तारीख को, अभी अभी कुछ ही समय पहले। तो जिन लोगों के एडमिट कार्ड में कुछ इशू है वो इस वीडियो को शुरुआत से अंत तक देखिएगा। विज्ञापन संख्या 22, अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा टीआरई थ्री के कतिपय अभ्यर्थियों का उनके द्वारा ऑनलाइन आवेदन में अपलोड किए गए फोटो फोटो में अगर कोई दिक्कत है, सिग्नेचर में कोई दिक्कत है, या आपने फ़ोटो अपलोड करते समय गलती से किसी दूसरे की फ़ोटो अपलोड कर दी है या हो गई है गलती से, साइबर कैफ़े से हो गई है, तो आपको क्या करना है। परीक्षा की निर्धारित तिथि 15 तारीख को आपको क्या करना होगा ये यहाँ पर आगे बताया जा रहा है। अभ्यर्थी आयोग के वेबसाइट पर उपलब्ध घोषणा पत्र, कुछ इस तरीके से घोषणा पत्र मिलेगा आपको आयोग की वेबसाइट पर, जिसमें पूरी डिटेल लिखी होगी, हम अभी आपको पढ़ करके बता देंगे। इसको आपको पूर्ण रूप से भरना है। उनके निर्दिष्ट स्थान पर किसी गैजेटेड ऑफिसर, राजपत्रित अधिकारी से अभिप्रमाणित रंगीन फोटो चिपकाएंगे एवं निर्दिष्ट स्थान पर अपना हस्ताक्षर हिंदी और अंग्रेजी में करेंगे। राजपत्रित पदाधिकारी से अभिप्रमाणित दो रंगीन फोटो में से एक फोटो अभ्यर्थी अपने ई एडमिट कार्ड में निर्दिष्ट स्थान के बगल में चिपकाएंगे। दूसरा फोटो ई प्रवेश पत्र के कार्यालय प्रति में संबंधित परीक्षा पर केंद्र अधीक्षक के समक्ष चिपकाएंगे। अभ्यर्थी पहचान के लिए ऑनलाइन आवेदन में दर्ज किए गए पहचान पत्र के रूप में आधार कार्ड लाना सुनिश्चित करेंगे। केंद्र अधीक्षक द्वारा अभ्यर्थी से प्राप्त उपर्युक्त सभी कागजातों एवं फोटो का मिलान सत्यापन करने के पश्चात ही परीक्षा केंद्र पर परीक्षा में सम्मिलित होने की अनुमति दी जाएगी। उम्मीदवारों को बाई पोस्ट प्रवेश पत्र नहीं भेजे जाएंगे। ठीक है, इस तरीके से फॉर्मेट देखिए, बहुत सारे लोगों के एडमिट कार्ड में फ़ोटो को लेकर के कुछ इशू है, तो वो लोग क्या करें, इस फॉर्मेट को डाउनलोड कर लें। इसका पीडीएफ हम शेयर कर देंगे टेलीग्राम ग्रुप में, आप ऑफिशियल वेबसाइट से खुद भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें आप अपना नाम, पिता या पति का नाम, रजिस्ट्रेशन संख्या, रोल नंबर, एतद द्वारा घोषणा करता हूं कि मैं 15/3/2024 को आयोजित विज्ञापन संख्या 22 ये परीक्षा का अभ्यर्थी हूं। उक्त परीक्षा से ई प्रवेश पत्र में मेरा फोटो एवं हस्ताक्षर अन्य व्यक्ति का या अपठनीय है या फिर रिक्त है, जिसके सत्यापन में इस घोषणा पत्र के निर्दिष्ट स्थान पर चिपकाया गया राजपत्रित पदाधिकारी से अभिप्रमाणित फोटो, फोटो एवं हस्ताक्षर हिंदी एवं अंग्रेजी में मेरा ही है, किसी अन्य व्यक्ति का नहीं है। तत्संबंधी उपर्युक्त अंकित रजिस्ट्रेशन नंबर के विरुद्ध समर्पित ऑनलाइन आवेदन में दी गई सूचनाएं फोटो हस्ताक्षर सत्य एवं सही हैं। उपर्युक्त की गई घोषणा फोटो हस्ताक्षर किसी अन्य या गलत व्यक्ति के पाए जाते हैं तो उसके लिए मैं पूर्णतः जिम्मेदार होऊंगा। इसके लिए मेरे विरुद्ध वैधानिक दंडात्मक कार्रवाई करते हुए मेरे आवेदन को रद्द किया जाएगा, इसमें मुझे कोई आपत्ति नहीं होगी। तो यहाँ पर राजपत्रित पदाधिकारी से अभिप्रमाणित फोटो को आपको यहाँ पर चिपकाना होगा और यहाँ पर आपको साइन करने होंगे हिंदी में और अंग्रेजी में, और इसको आपको जमा करना होगा सेंटर पर आपके, तभी आपको वहाँ पर एंट्री मिलेगी। समझ रहे हैं, पूरा प्रोसेस यहाँ पर बता दिया गया है, इस बात को समझ लीजिएगा। राजपत्रित पदाधिकारी से अभिप्रमाणित दो रंगीन फोटो में से एक फोटो ई एडमिट कार्ड के बगल में चिपकाएंगे, दूसरा फोटो ई प्रवेश पत्र के कार्यालय प्रति एक एडमिट कार्ड की फोटोकॉपी वहाँ जमा करनी है, तो उस पर भी एक लगेगी और एक यहाँ पर लगेगी, तब आपको वहाँ पर एंट्री मिलेगी। इसके अलावा एडमिट कार्ड अगर आपने अभी तक नहीं डाउनलोड किया है, कैसे डाउनलोड करना है इस पर हमने अलग से वीडियो बनाया है, क्लिक करके देख लीजिएगा।